हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं Naseem Ansari Sir आप सबों का स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं, देखिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। झारखंड सरकार के द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट दी गई है। देखिए अपडेट क्या है कि बीएड 2023-25 के लिए जो entrance exam होगा, जो लोग इच्छुक हैं कि हम बीएड करना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, तो देखिए उनका सपना यहाँ पर पूरा हो सकता है। सरकार ने एक मौका दिया है कि 2023-25 यानी दो साल का, आप लोगों को पता ही होगा कि बीएड का जो कोर्स है ये टू इयर्स का होता है। तो 2023-25 के सेशन में बीएड जो लोग करना चाह रहे हैं उसके लिए entrance exam का नोटिफिकेशन आ गया है। ठीक है, फॉर्म को बहुत ही जल्द फिल फिल किया जाएगा, इसको फिल कीजिएगा आप लोग। क्या लिखा हुआ है, Jharkhand BEd admission, Jharkhand BEd combined entrance competitive exam. ठीक है, तो स्टूडेंट्स यदि आप लोग नए हैं मेरे चैनल में और बीएड का यदि आप लोग को पल पल का आप लोग को यदि अपडेट चाहिए, पूरा फॉर्म फिलअप से लेकर काउंस ठीक है, काउंसलिंग करना, एग्ज़ाम देना, काउंसलिंग करना, ठीक है, कॉलेज में एडमिशन लेना, तैयारी करना बीएड से रिलेटेड, ठीक है, सिलेबस के रिगार्डिंग हर एक चीज़ का पल पल का खबर मैं आप लोगों को दूंगा। तो यदि आप लोग नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम क्या है, Naseem Ansari Sir. ठीक है, इसमें 2022-24 के जो भी कैंडिडेट हैं बीएड के, उनको भी मैंने गाइड किया है। इसी तरह से आपको भी गाइड करूंगा मैं 2023-25 सेशन के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एग्ज़ाम का नाम क्या है, एग्ज़ाम का नाम है BEd combined entrance competitive examination 2023। ठीक है, अब ये जो एग्ज़ाम है किसके द्वारा ली जाएगी, ठीक है, कंडक्ट कौन करवाएगी ये एग्ज़ाम, तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Jharkhand combined entrance competitive examination board, यानी शॉर्ट में बोल सकते हैं JCECEB। JCECEB के द्वारा entrance exam लिया जाएगा। 2022-24 में जो entrance exam हुआ था वो भी JCECEB के द्वारा लिया गया था। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। आगे देखिए इसके बाद क्या है, आ, यह जो पाठ्यक्रम है मैंने बताया था कि यह पाठ्यक्रम कितने साल के लिए है, तो टू इयर्स के लिए है। ठीक है, दो साल का है, दो साल का होगा कोर्स, कोर्स दो साल का होगा, तेईस से पच्चीस का। और इसमें देखिए आरक्षण नीति है ना, आरक्षण नीति जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे, काफ़ी अभी बहुत ही ज़्यादा इसमें बहस भी चल रहा था कि क्या होगा, तो आरक्षण नीति जो है ना वो प्रभावी होगा इसमें। ठीक है, और इसमें 85% रिजर्वेशन होगा। ठीक है, और 5% जो है वो ओपन रहेगा। ठीक है, इसमें 5% ओपन रहेगा, जिनके पास सर्टिफिकेट नहीं है वो लोग, ठीक है, डॉक्यूमेंट नहीं है, ठीक है, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट जैसे रेसिडेंशियल हो गया, ठीक है, कास्ट हो गया, या फिर कोई दूसरी स्टेट के हैं, तो ये 15% में वो लोग रहेंगे। ठीक है, और 85% इसमें रिजर्व रहेगा।
चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो लेटेस्ट किसी भी तरह के बीएड का, झारखंड बीएड से रिलेटेड किसी भी तरह का आपको जानकारी चाहिए तो आप बेझिझक आप इसमें कंसल्ट कीजिएगा। ठीक है, इस चैनल में आप बने रहिएगा, Naseem Ansari Sir इस चैनल में आपको हर एक चीज़ का खबर इसमें मिलेगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था, देखिए यहाँ पर डेट दिया हुआ है। आ, अच्छा, अब ऑनलाइन एग्ज़ाम, तो फॉर्म फिलअप सबसे पहले करना है। तो ऑनलाइन आवेदन, ऑनलाइन जो आवेदन है एक नंबर पे ऑनलाइन आवेदन है, कब से स्टार्ट होगा? तो 10 फरवरी से। ठीक है, 10 फरवरी, 10 फरवरी से ऑनलाइन अप्लाई करना स्टार्ट कर देंगे और कब तक चलेगा? तो 10 मार्च तक चलेगा। ठीक है, यानी एक महीने, 10 फरवरी से स्टार्ट रहेगा और 10 मार्च तक चलेगा। ठीक है, तो फॉर्म को फिल करना ज़रूर ना भूलें। ठीक है, फॉर्म को फिल करना ना भूलें, एक खुद भी फिल करें और एक दूसरे को भी बताएं जो लोग भी इच्छुक हैं टीचर बनने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, admit card, online admit card कब तक जारी कर दिया जाएगा? तो परीक्षा से 4 दिन पूर्व, एग्जाम से 4 दिन पहले। अब यहाँ पर बात करते हैं कि परीक्षा की तिथि कब होगी। 2023 में जो entrance exam आप लोग देंगे तो एंट्रेंस का डेट क्या होगा? तो डेट देखिए क्या है यहाँ पर, 23 अप्रैल, twenty third of April two thousand twenty three, तेईस अप्रैल 2023 को entrance exam होगा। ठीक है, अच्छा, कहाँ कौन कौन सा एग्जाम सेंटर होगा, सिटी का कौन सा होगा, क्या लिखा हुआ है नंबर 5 में, जिला मुख्यालय जहां प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी। कौन कौन सा सिटी है, कौन कौन से सिटी में एग्जाम होगा? तो रांची है, धनबाद है, जमशेदपुर है, बोकारो है, दुमका और पलामू। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम्म, इसके बाद देखिए, हम्म, ये तो ऑलरेडी हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, या तो ग्रेजुएशन पास होना चाहिए या फिर अपीयरिंग होना चाहिए। ठीक है, आगे देखिए, हाँ, ऑनलाइन कैसे फिल करेंगे, तो ऑनलाइन अप्लाई होगा। ठीक है, हाँ, फॉर्म कैसे फिल करेंगे, तो ऑनलाइन अप्लाई करना है। और स्टार्ट डेट तो ऑलरेडी अभी हम लोग डिस्कस किए थे कि 10 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा और कब तक चलेगा, 10 मार्च तक चलेगा। ठीक है, एग्जाम का डेट एक बार फिर से हम लोग रिपीट कर रहे हैं कि 23 अप्रैल 2023 को एग्जाम होगा। ठीक, और किस कौन सा मोड होगा, ठीक है, तो ऑफलाइन होगा, है ना। एग्जाम जो देंगे तो ऑफलाइन मोड होगा। ओ एम आर सीट आपको दिया जाएगा, उसमें उसको ओवल करना है। ओवल, ओवल जो हम लोग करते हैं इस तरह से ओवल करना है। ठीक है, करेक्ट आंसर पर ओवल करना है ब्लैक पेन से। ठीक है, ये सारा चीज़ डिटेल में मैं आप लोगों को बताऊंगा और पता ही होगा आप मैक्सिमम स्टूडेंट्स को। आगे चले बढ़ते हैं।
इसके बाद देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एलिजिबल कौन से लोग होंगे, जो लोग बीएड कर पाएंगे, एलिजिबल कौन है, तो क्या लिखा हुआ है देखिए मैं पढ़ता हूँ। लिखा हुआ है कि candidate with at least 50% marks in bachelors degree, मतलब ग्रेजुएशन में 50% होना चाहिए, और in master degree, master degree in science, social science, humanities, commerce, bachelors in engineering और technology with specialisation in science and mathematics with 55% marks और any other qualification equivalent thereto are eligible for consideration for admission to bachelor of education course यानी बीएड कोर्स। ठीक है, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप लोगों ने देखा होगा, ग्रेजुएशन है तो ठीक है 50%, या फिर पीजी होना चाहिए, PG 55%। Next, the candidate will have to choose only one subject. देखिए केवल एक सब्जेक्ट चूज करना है within a subject category which he she must have studied in the qualifying degree. हाँ देखिए लिखा हुआ है स्टडीड इन द क्वालिफाइंग हाँ degree, that is bachelors degree, bachelors degree और masters degree for at least 200 marks and out of which obtained at least 50% in that subject. The, the subject will henceforth be referred to as the teaching subject in the B.Ed. हाँ, और B.Ed में आपका जो सब्जेक्ट आप चूज करेंगे वही आपका टीचिंग सब्जेक्ट माना जाएगा B.Ed में, है ना। There is no restriction in the passing year to apply in B.Ed. ठीक है, कौन से ईयर में आपने पास किया था, ठीक है, आप ग्रेजुएशन या पीजी कौन से ईयर में आपका हुआ है, वैसा कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कभी भी आपका पास हुआ हो बस आप बीएड के लिए एलिजिबल हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं फ़ी के बारे में, फ़ी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एप्लीकेशन फ़ी, अब फ़ी कितना लगेगा, तो फ़ी के लिए है जनरल कैटेगरी, जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको लगेगा 1000 रुपीज़, और B C one B C two candidate हैं जो झारखंड से हैं, जो झारखंड के हैं बी सी वन या बी सी टू के, तो उनको कितना लगेगा, तो उनको 750 रुपया लगेगा। ठीक, इसके बाद S C S T category या फिर फीमेल हो, या फिर फीमेल हो candidate of Jharkhand state only, केवल झारखंड स्टेट से जो फीमेल है या एस सी या एस टी हो ठीक है, मेल फीमेल कोई भी, उनको पाँच सौ रुपया लगेगा, फाइव हंड्रेड। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है। आगे लिखा हुआ है कि all candidates including female belonging to other states shall be treated as general candidates only and have to pay registration fee accordingly. सभी candidate including female belonging to other state, other state के जो भी कैंडिडेट होंगे, चाहे वो महिला ही क्यों ना हो, फीमेल ही क्यों ना हो, सबको जनरल ट्रीट किया जाएगा। जनरल का फाइव पंद्रह परसेंट रिजर्वेशन है और जो झारखंड स्टेट से हैं उनको एटी फाइव परसेंट उसमें रिजर्वेशन होगा। ठीक है। Fee payment, fee payments shall be made through payment gateway by online, ठीक है, और यूपीआई, ठीक है, ऑनलाइन पेमेंट आपको करना है इसमें। आगे बढ़ते हैं। और जब आप जैसे सपोज इंटरनेट कैफ़े आप जाते हैं फॉर्म फिल करने के लिए, सपोज आप घर से नहीं कर रहे हो, यदि आप या फिर आप घर से भी कर सकते हैं, तो आपको कौन-कौन सा आपको इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो कि वहाँ पर बीएड के लिए जब ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करेंगे तो कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होगा। तो देखिए, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट आप लेकर जाइएगा, ठीक है, ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट लेकर जाइएगा, अपना आधार कार्ड ले लीजिएगा, ठीक है, ये सब आपको सब अपलोड करना पड़ेगा। Caste certificate, residential certificate, photo and signature लेकर जाइएगा। मान लीजिए आप कैफ़े जाते हैं फॉर्म फिल करने के लिए, तो ये सब आप रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट लेकर जाइएगा। थंब इम्प्रेशन आपको वहाँ पर लगाना होगा और अपना मोबाइल नंबर, एक ऐसा मोबाइल नंबर जो कि आप रेगुलर यूज करते हैं, आपके पास रहता है, जिसमें ओटीपी या कुछ भी आए वेरिफिकेशन के लिए, और एक वैलिड ईमेल आईडी, ठीक है, एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर। यदि आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो जल्दी से आप बना लीजिएगा, ठीक है, और एक मोबाइल नंबर आपका अपना होना चाहिए, ठीक। आगे देखते हैं। हाँ, तो हम लोग, हम लोगों ने ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके थे स्टूडेंट्स, हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे कि 10 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन, ऑनलाइन फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो जाएगा, 10 मार्च तक चलेगा, ठीक है, ये छूट ना पाए और एग्जाम के लिए तैयार हो जाइए। 23 अप्रैल को एग्जाम है, लेकिन एग्जाम से पहले एक बार हम लोग डिस्कस करते हैं कि सिलेबस क्या होगा, कौन-कौन से सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब एक बार मैं आप लोग को सब्जेक्ट बता देता हूँ कि किस किस सेक्शन से क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना। देखिए, आप लोगों को हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से चालीस क्वेश्चन होगा, फोर्टी क्वेश्चन होगा किसका, टीचिंग एप्टीट्यूड का, टीचिंग एप्टीट्यूड का, टीचिंग एप्टीट्यूड का चालीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद रीजनिंग एबिलिटी से, रीजनिंग एबिलिटी से, रीजनिंग से आप लोग को तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, थर्टी क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद लैंग्वेजेज का भी आपका टेस्ट होगा कि लैंग्वेज में आपका कितना कमांड है, उसके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से, इंग्लिश लैंग्वेज से पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा और हिंदी लैंग्वेज से भी पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिंदी से भी पंद्रह, ठीक है। कुल मिला के हो गया सौ क्वेश्चन हो गया, चालीस हो गया टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, फोर्टी क्वेश्चन हो गया टीचिंग एप्टीट्यूड, थर्टी हो गया रीजनिंग का, पंद्रह हो गया इंग्लिश का और पंद्रह हो गया हिंदी का। देखिए चालीस तीस सत्तर और पंद्रह पंद्रह तीस, सौ हो गया। ये हंड्रेड क्वेश्चन आप लोग को पूछा जाएगा। और टीचिंग एप्टीट्यूड में बहुत ही ज़्यादा आप ध्यान दीजिए और रीजनिंग का तो आप टेंशन बिल्कुल आप लोग को नहीं लेना है, ठीक है। रीजनिंग का आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। मैं कोशिश करूंगा कि मिनिमम, मिनिमम हर एक कैंडिडेट का अट्ठाईस नंबर आ जाए, ठीक है। तीस में से कम से कम अट्ठाईस उनतीस आ ही जाए, ठीक है। मैं आप लोग को रेगुलर तैयारी करवाऊंगा, आप लोग जुड़े रहिएगा, ठीक है। मेरे चैनल से आप कंसल्ट में रहिएगा, Naseem Ansari Sir चैनल का नाम है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, एक दूसरे को भी शेयर कर दीजिएगा। और टीचिंग एप्टीट्यूड का भी मैं तैयारी करवाऊंगा, ठीक है। और सभी हिंदी इंग्लिश सभी का तैयारी होगा, ठीक है ना। अच्छा हाँ, इसमें देखिए नंबर आप लोग को इसमें अच्छा लाना है, अच्छा मार्क्स लाना है, समझ गए। इस बार जो टॉपर का 2022-24 में जो टॉपर का जो मार्क्स आया था, आउट ऑफ हंड्रेड कितना मार्क्स आया था, तो सेवेंटी सिक्स के आसपास नंबर आया था, ठीक है ना। हाँ, लेकिन इसमें नेगेटिव कट करने के बाद इतना मार्क्स था, नेगेटिव मार्किंग भी होगा, पॉइंट टू फाइव का नेगेटिव मार्किंग होगा, है ना, point two five, point two five, ठीक है, पॉइंट टू फाइव का नेगेटिव मार्किंग होगा, मतलब चार गलत करेंगे तो एक सही कट जाएगा। इसीलिए बहुत ही केयरफुली आपको एग्जाम देना है। और आप लोगों को पता ही होगा, आप लोगों को पता होगा कि झारखंड में, झारखंड में टोटल एक सौ छत्तीस बीएड कॉलेज है, एक सौ छत्तीस बीएड कॉलेज है, ठीक है, जिसमें से, जिसमें से चार हैं, चार हैं प्योर गवर्नमेंट कॉलेज, जो JCECEB के द्वारा एग्जाम जो लेती है उस, उसके थ्रू चार गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिलेगा। अच्छा मार्क्स आएगा तभी गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, जिसका फ़ी बहुत कम है, ठीक है, मैं बाद में फ़ी बताऊंगा। इसके बाद इसके बाद 111 के आसपास, है ना, 111, 111 के आसपास, हाँ, बाकी प्राइवेट कॉलेज हो गए, प्राइवेट कॉलेज हो गए, ठीक है। और ट्वेंटी, ट्वेंटी के आसपास में सेमी गवर्नमेंट कॉलेज हो गया, ठीक है। सब मिलाकर 136 कॉलेज हो गया। तो सभी कॉलेजेस के बारे में डिटेल में फिर मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है ना। तो आपको अच्छा नंबर लाना है ताकि गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिले। सपोज उससे थोड़ा सा कम नंबर आपका यदि आता है तो आपको सेमी गवर्नमेंट आपको कॉलेज के लिए आप एलिजिबल होंगे, और नंबर यदि आपका, ठीक है, उससे कम आया तो फिर आपको प्राइवेट में लेना पड़ेगा, और बहुत ही ज़्यादा कम आया तो रिस्क हो जाएगा, हो भी सकता है कि कोई भी कॉलेज आपको ना मिले। इसीलिए नेगेटिव नहीं सोचना है, अभी से ही तैयारी में लगे जाइए, ठीक है, लगे रहिए, ठीक है, अभी से तैयारी में लग जाइए ताकि अच्छा से अच्छा नंबर आ पाए, ताकि गवर्नमेंट कॉलेज में आपका एडमिशन हो पाए। गवर्नमेंट कॉलेज में यदि आपका एडमिशन होगा, ठीक है, तो इतने कम अमाउंट में आपका बीएड आप कर लेंगे, जो कि खुद के पॉकेट मनी से भी आप बीएड कर सकते हैं, पेरेंट्स से आपको मांगने का भी जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इतना बीएड जो बीएड एंट्रेंस जो दो हज़ार बीएड दो हज़ार तेईस पच्चीस का जो सेशन है, ठीक है, तेईस पच्चीस का जो सेशन होगा, ठीक है ना, तो तेईस पच्चीस के सेशन के लिए आप लोग entrance exam जरूर दीजिएगा और उसके लिए तैयारी अच्छे से कीजिए। मैं भी जितना हो पाएगा मेरे से मैं भी तैयारी करवाऊंगा और सारा ए टू जेड आप लोग को न्यूज यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.